हेलो दोस्तों, तो मेरी मैडम मेरी मम्मी के साथ किचन में है और आप लोग देख सकते हैं कि कढ़ाई में लौकी है और मेरी मैडम के मन में सामान की वो लिस्ट है जो मुझे बाजार से जाके अभी लानी है।
तेरी मम्मी लौकी की सब्ज़ी बना रही है, तेरी बीवी लिस्ट बना रही है, फिर chhota bheem किसकी गोद में है?
chhota bheem अपनी नानी की गोद में है, यानी कि अपनी मम्मी की मम्मी की गोद में, यानी कि मेरी सासू माँ की गोद में, यानी कि आप समझ गए होंगे आप लोग।
अरे समझ तो गए, लेकिन chhota bheem अपनी नानी के गोद में ये कर क्या रहा है?
अरे वो लाइट चालू करो बंद करो चालू करो बंद करो का इंटरनेशनल खेल खेल रहा है। तो दोस्तों शाम का समय था और मेरे बाजार जाने का समय भी, और आप लोग को ये बताने का समय भी आ गया है कि ये भाई साहब पिछले कुछ दिनों से हमारे यहाँ कर रहने लगे हैं। गलत फहमी मत पालिएगा, क्योंकि हमने इनको पाला नहीं है, बस भोजन करा देते हैं, सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना और रात का डिनर। और उसके बदले में ये हमको आके सुबह कहते हैं
धन्यवाद मालिक, नमस्कार कबूल कीजिए।
तुम्हारे लिए यह रूट नहीं है, तुम्हारे लिए वो रूट है।
गाइडलाइंस देनी पड़ती है ना दोस्तों, क्योंकि ये मेरे पीछे पीछे कहीं भी आ जाता है और फिर घर वालों से गालियां मुझे खानी पड़ती हैं, पर और गालियां ना खानी पड़ी इसलिए बैग लेकर मैं पहुंच गया बाजार। और फिर मेरी बेगम की दी हुई लिस्ट के अनुसार मैंने अपना सामान लिया, पर लिस्ट बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं थी इसलिए छोटा सा बिल ही बना, पर जो सामान था उसको मेरे डाकू नुमा दोस्त ने मेरे बैग में रख दिया। अब मैं इनको डाकू नुमा क्यों कह रहा हूँ, ये मेरे दूसरे दोस्त को देख के आप लोग समझ सकते हैं। कसम से जिस दुकान में भी मैं जा रहा था उस दुकान को दुकानदार सोचता होगा बेटा सामान लेने आया है कि लूटने।
ओ माही ओ माही।
माही माही वाला गाना गाते हुए मैं पहुंच गया अपने घर, और मेरे घर पहुंचने पे किसी को पता चले ना चले, लेकिन इन भाई साहब को जरूर पता चल जाता है और तुरंत अपने पांव और पूंछ हिलाते हुए पहुंच जाते हैं। फिलहाल मेरी गाड़ी से मेरी चाबी नहीं निकल रही थी, बहुत मुश्किल से यहाँ वहां घुमाने के बाद निकली, और जैसे ही निकली तो मैंने देखा कि मेरी मम्मी घर से निकली हुई आंगन में टहल रही हैं, बेचैन बेचैन। पता है क्यों बेचैन बेचैन टहल रही थी? क्योंकि आज उनकी पुत्री मायके लौट रही थी ना।
उनकी पुत्री का छोड़िए पिताजी और अपने पुत्र के बारे में सोचिए। चलिए बाहर घुमाने।
कसम से दोस्तों इनको ना 24 घंटे घर के बाहर घूमना है, इनका बस चलने तो घर के शेरू के साथ निकल जाएं और रात भर मोहल्ले के कुत्तों के साथ घूमें।
अब मालिक भेज दीजिए, बस डायपर पहना के भेजना।
पिताजी हमारी घनघोर बेइज्जती, लेकिन कोई बात नहीं, भेज दीजिए, लेकिन अगर कल से डायपर की जगह खंबे पर करे तो मत बोलना।
अच्छा अच्छा, शेरू की तरह।
हाँ, शेरू की तरह हाथ उठाकर करेंगे।
बेटे वो हाथ नहीं उठाता है। खैर मैं सर उठा के देखता हूँ कि टाइम कितना हो रहा है, क्योंकि बहन ने कहा था कि वो साढ़े सात बजे तक घर पहुंच जाएगी।
आ, मालिक आप कहें तो हम अपने दोस्तों से पूछें, रेलवे स्टेशन में ही रहते हैं।
कोई जरूरत नहीं है प्रभु, क्योंकि अभी हमको जरूरत थी उस सामान को बैग से बाहर निकालने की जो मैं बाजार से लाया था। और इसके लिए chhota bheem यानी कि धैर्य भी बहुत उत्साहित थे, इसलिए नानी की गोद से उतर के नीचे जमीन में मेरे बैग के बगल में बैठ गए।
हम बस नहीं बैठे पिताजी, आप भी बैठेंगे और सारा हिसाब देंगे। और गड़बड़ हुई ना, समझ लीजिएगा फिर मम्मी से।
दोस्तों chhota bheem ने सारा हिसाब किताब देखा और पाया कि हिसाब किताब में कोई गड़बड़ नहीं है। इस खुशी में उसने खुद को भी और मुझे भी टोस्ट खिलाए।
थोड़ा सा ही काटना पिताजी, पता चले पूरा ठूस लो।
आइयो थोड़ी देर तक तो बाप बेटे के बीच में कहानी खिलाने कहानी खिलाने का खेल चलता रहा।
दूसरी तरफ़ बगल में मेरी मैडम पानी पीते पीते किचन में कुछ काम कर रही थी, गैस के ऊपर दूध गर्म हो रहा था और मैं ये सोच रहा था कि मेरी बहन ऐसा क्या करती है कि जिस ट्रेन में बैठती है वो ट्रेन लेट हो जाती है भाई साहब।
बरखुरदार ये टोस्ट तुम किसको ले जाकर दे रहे हो?
जी मैंने इसमें से जो चार पाँच टोस्ट निकाले वो मुझे शेरू को देने थे। तो चार टोस्ट लेके जब मैं शेरू के पास गया और उसके सामने डाले तो उसने मुझे ऐसे पलट के देखा जैसे बोलना चाह रहा हो,
मालिक आपके घर में प्लेट नहीं है क्या?
अरे ये क्या हो रहा है पिताजी? अभी हमारे साथ तो खा के आए थे और शेरू के साथ भी है।
बेटा एकदम टाइम पे बाहर आया, उस मम्मी को मत बताना प्लीज़। तो जब chhota bheem बाहर आया तो उसके हाथ में एक छोटा सा टोस्ट का टुकड़ा था। मैंने उससे बोला बेटा दे दो। जैसे उससे बोला दे दो तो उसने अपने मुँह में डाल दिया और फिर उसके बाद मेरे हाथ में डाला और बोला ठीक है अब इसको शेरू को दे दो।
आ, मालिक तो, टोस्ट का टेस्ट बहुत अच्छा है, वापस लेने का मन तो नहीं कर रहा आपका?
नहीं नहीं बेटा वा, वापस नहीं लेना, खाने दो उसको। तो chhota bheem को लेकर मैं घर के अंदर आ गया। आठ बजने में पांच मिनट कम थे, तभी मुझे घर के बाहर ऑटो के रुकने की आवाज आई। ऑटो के रुकने की आवाज के बाद मुझे मेरी बहन की आवाज आई, तो मैं समझ गया कि अब होने क्या वाला है। अब बुआ अपने भतीजे को देखने के लिए पूछेगी और जैसे उसके सामने आएगी तो भतीजे का एक रिएक्शन होगा, वो क्या होगा मैं समझ गया था। तो आप भी देखिए,
कौन आया है भैया रे? देखो भालू।
ए यार ये कैसा करता है?
हमारा chhota bheem अपनी बुआ को पहचान नहीं पा रहा था, पर बुआ भी अपनी फुल प्रूफ तैयारी के साथ आई थी। वो उसके लिए रिश्वत के रूप में कुरकुरे लाई थी। पर हमारे chhota bheem ने कहा
नहीं पहचानता आपको तो नहीं पहचानता, कौन है ये भालू?
अब जब chhota bheem अपनी बुआ को नहीं पहचान रहा था तो बच्चे तो भगवान का रूप होते हैं और भगवान किसी को नहीं पहचाने तो हम कौन होते पहचानने वाले। तो मैंने अपनी बहन और बहन के साथ आई जीजा जी की भांजी से कहा,
अपना अपना आधार कार्ड दिखा देना उसको।